हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo पे। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे आत्मकथाएँ, जिसमें हम देखेंगे dalit aatm kathayen और mahila aatm kathayen। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये K V S, T G T, P G T, U G C NET, U P S S C, D S S B इत्यादि परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें। तो दोस्तों इसके अलावा यदि आप mock test, previous question paper, Hindi गद्य विधाओं पर आधारित प्रैक्टिस सेट या हिंदी गद्य विधाओं पर आधारित वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं और वहां जाकर आप अन्य वीडियोस देख सकते हैं। सभी वीडियो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम आत्मकथाओं के बारे में। तो सबसे पहले हम आत्मकथाओं का काल क्रमानुसार देखेंगे। हिंदी आत्मकथा काल क्रमानुसार। तो सबसे पहले 1641 अर्धकथानक ब्रजभाषा पद्य में रचित बनारसी दास जैन की आत्मकथा थी। फिर 1860 जीवन चरित्र स्वामी दयानंद संवत 1917 में। फिर है 1910 में मुझ में देव जीवन का विकास स्वामी सत्यानंद अग्निहोत्री जी की। फिर है 1921 में आप बीती भाई परमानंद जी की। और फिर 1923 में आत्मकथा महात्मा गांधी जी की और इसका अनुवाद किया था हरिभाऊ उपाध्याय ने। फिर है 1933 में क्रांतिकारी कैसे बना श्री रामविलास शुक्ल की। फिर है 1935 में तरुण के स्वप्न सुभाष चंद्र बोस की, अनुवाद किया था इसे गिरीश चंद्र जोशी ने। फिर 1939 में प्रवासी की कहानी आत्मकथा भवानी दयाल सन्यासी जी की। फिर है मेरी आत्मकहानी श्याम सुंदर दास जी की। फिर है 1939 में ही साधना के पथ पर हरिभाऊ उपाध्याय जी की। फिर है इसी सन में मेरी असफलताएं गुलाब राय जी की। अगली है 1944 में एक पत्रकार की आत्मकथा मूलचंद्र अग्रवाल दैनिक विश्वमित्र के संपादक थे। फिर है 1946 में मेरी जीवन यात्रा राहुल सांकृत्यायन 5 खंडों में है। प्रथम खंड 1946 में, द्वितीय खंड 1947 में और शेष खंड 1967 में प्रकाशित हुआ। फिर है 1947 में आत्मकथा जो कि राजेंद्र प्रसाद जी की थी। 1948 में मेरा जीवन प्रवाह वियोगी हरि की।
फिर उन्नीस सौ उनचास में मेरी जीवन गाथा गणेश प्रसाद वर्णी जी की। फिर उन्नीस सौ इक्यावन में स्वतंत्रता की खोज में सत्यदेव परिव्राजक की। फिर इसी सन में सिहावलोकन तीन खंडों में क्रमशः उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ पचपन यशपाल की। फिर इसी सन में अज्ञात जीवन अजीत प्रसाद जैन की और उसी सन में मेरा जीवन अलगू राय शास्त्री की। फिर उन्नीस सौ बावन में परिव्राजक की आत्मकथा शांति प्रिय द्विवेदी जी की। फिर इसी सन में उन्नीस सौ बावन में ही चांद सूरज के बीरन प्रथम भाग देवेंद्र सत्यार्थी जी की। उन्नीस सौ तिरपन में मुदर्रिस की आत्मकथा कालिदास कपूर जी की। उन्नीस सौ चौवन में जीवन चक्र गोगा प्रसाद उपाध्याय। उन्नीस सौ छप्पन में मेरी जीवन यात्रा जानकी देवी बजाज हिंदी में किसी महिला द्वारा हिंदी में किसी महिला द्वारा लिखित प्रथम आत्मकथा है। यादों की परछाइयाँ प्रथम भाग चतुरसेन शास्त्री जी की। उन्नीस सौ सत्तावन में आत्मनिरीक्षण सेठ गोविंद दास जी की। इसी सन में आप बीती जग बीती नरदेव शास्त्री की। उन्नीस सौ अट्ठावन में मेरी अपनी कथा पुन्नालाल बख्शी की। इसी सन में बचपन के वो दिन देवराज उपाध्याय जी की। फिर उन्नीस सौ साठ में अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा उग्र की। फिर इसी सन में उन्नीस सौ साठ में ही पत्रकारिता के अनुभव इंद्र विद्या वाचस्पति की। फिर इसी सन में मानसिक चित्रावली प्रिंसिपल दीवान चंद की। फिर इसी अगले सन में उन्नीस सौ तिरसठ साठ वर्ष एक रेखांकन सुमित्रानंदन पंत की। फिर उसी सन में उन्नीस सौ तिरसठ में ही मेरी आत्मकहानी प्रथम भाग चतुरसेन शास्त्री जी की। फिर इसी सन में मेरी जीवन के मेरे जीवन के अनुभव सतराम बीए की। फिर उन्नीस सौ सत्तर में नीड़ का निर्माण फिर हरिवंश राय बच्चन जी की। उन्नीस सौ सत्तर में ही अपनी कहानी वृंदा लाल वर्मा की। फिर उन्नीस सौ सत्तर में ही निराला की आत्मकथा सूर्य प्रसाद दीक्षित की। फिर उसी सन में यौवन के द्वार पर देवराज उपाध्याय जी की।
फिर 1970 में ही विद्रोही की आत्मकथा स्वाधीनता आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में, ये थी चतुर चतुर्भुज शर्मा जी की। फिर 1971 में जब ज्योति जगी स्वाधीनता आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में, तो यह थी सुखदेव राज जी की। फिर 1972 में मेरी मेरा जीवन वृतांत प्रथम भाग 1972 में, द्वितीय भाग 1974 में मोरारजी देसाई जी की थी। फिर 1972 में ही सैनिक परिवेश में विजया नरवणे की। फिर 1974 में अरुणायन रामावतार अरुण की। फिर 1974 में ही एक पुलिस अधिकारी की आत्मकथा विश्वनाथ लाहिरी की। फिर इसी सन में 1974 में ही मेरी फिल्मी आत्मकथा बलराज साहनी की। फिर 1976 में रसीदी टिकट अमृता प्रीतम की। फिर 1978 में बसेरे से दूर हरिवंश राय बच्चन जी की। फिर उन्नीस सौ उन्यासी आधे सफ़र की पूरी कहानी, उन्नीस सौ उन्यासी आधे सफ़र की पूरी कहानी कृष्ण चंद्र की। फिर 1980 में गर्दिश के दिन भारतीय भाषाओं के साहित्यकारों की आत्मकथा कमलेश्वर की। फिर 1983 में घर की बात रामविलास शर्मा। फिर 1984 में जहां मैं खड़ा हूँ राम दरश मिश्र की। फिर इसी सन में 1984 में मुक्तिबोध की आत्मकथा विष्णु चंद्र शर्मा की। फिर 1985 में मेरा जीवन शिवपूजन सहाय जी की। फिर 1985 में ही दश द्वार से सोपान तक हरिवंश राय बच्चन जी की। फिर 1985 में ही नील यक्षिणी भाग दो देवेंद्र सत्यार्थी की। फिर 1986 में टुकड़े टुकड़े दास्तान अमृतलाल नागर की। फिर मेरे सात जन्म हंसराज रहबर की। इसके बाद 1986 में ही जिंदगी का सफ़र बलराज मधोक। 1987 में मेरी जीवन धारा यशपाल जैन की। 1988 में अर्धकथा डॉक्टर नगेंद्र की। आत्म परिचय रेणु। उन्नीस सौ उन्यासी नवासी तपती पगडंडियों पर पदयात्रा कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की। 1990 में दस्तक जिंदगी की प्रतिभा अग्रवाल। 1991 में सहचर है समय राम दरश मिश्र की। उन्नीस सौ बानवे में जो मैंने जिया कमलेश्वर की। उन्नीस सौ चौरानवे में कहो व्यास कैसी कटी गोपाल प्रसाद व्यास की। उन्नीस सौ छियानवे में मोड़ जिंदगी का प्रतिभा अग्रवाल की। उन्नीस सौ छियानवे में ही अपनी धरती अपने लोग डॉक्टर रामविलास शर्मा की। उन्नीस सौ सत्तानवे में ही अक्षरों के आए साए अक्षरों के साए अमृता प्रीतम की। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में ही यादों के चिराग कमलेश्वर के। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में ही लगता नहीं है दिल मेरा कृष्णा अग्निहोत्री की। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में जलती हुई नदी कमलेश्वर की। फिर 2000 में गालिब घुटी शराब रविंद्र कालिया की। फिर 2001 ईस्वी में मुड़ मुड़ कर देखता हूँ राजेंद्र यादव की। फिर 2001 में ही कहीं ना जाए का कहिए भगवती चरण वर्मा की। फिर 2001 में ही वह जो यथार्थ था अखिलेश की। 2003 में आज के अतीत भीष्म साहनी की। 2003 में ही पाव भर जीरे में ब्रह्म भोज अशोक वाजपेयी की। फिर 2003 में ही मैंने मांडू नहीं देखा स्वदेश दीपक की। 2004 में और पंछी उड़ गया विष्णु प्रभाकर की। फिर 2004 में ही पंखहीन विष्णु प्रभाकर की। फिर 2004 में ही मुक्त गगन में विष्णु प्रभाकर की। फिर 2005 में देहरी भई विदेश 20 लेखिकाओं के आत्मकथ्यों 20 लेखिकाओं के आत्मकथाओं का संकलन है राजेंद्र यादव। फिर 2005 में ही वसंत से पतझड़ तक रविंद्र त्यागी। फिर 2005 में ही शब्दकाया सुनीता जैन की। 2007 में गुजरा कहाँ कहाँ से कन्हैयालाल नंदन की। फिर 2007 में ही एक अंतहीन की तलाश राम कमल राय की। फिर 2007 में ही भूली नहीं जो यादें दीनानाथ मल्होत्रा की।
फिर 2007 में ही यूं ही जिया डॉक्टर देवेश ठाकुर की। फिर 2008 में सागर के इस पार से उस पार तक मृदुला गर्ग, सॉरी राजपथ से लोकपथ पर मृदुला गर्ग 2008 में ही। सागर के इस पार से उस पार तक कृष्ण बिहारी 2009 कहना ज़रूरी था कन्हैयालाल नंदन। फिर उसी सन में जोखिम हृदयेश, मेरे दिन मेरे वर्ष एकांत श्रीवास्तव की। 2010 में और और औरत कृष्णा अग्निहोत्री की। 2010 में ही पानी बीच मीन प्यासी मिथिलेश्वर की। 2011 में मैं था और मेरा आकाश कन्हैया लाल नंदन की। फिर 2012 में और कहाँ तक कहें युगों की बात मिथिलेश्वर की। फिर 2012 में ही माटी पंख और आकाश ज्ञानेश्वर फुले की। तो अब बात करते हैं दलित आत्मकथाओं की। 1927 में अबलाओं का इंसाफ स्फुनतरा देवी नया संवाद किया था नया ने। आधुनिक हिंदी की प्रथम स्त्री आत्मकथा। अगर यह आत्मकथा पहली है तो 1882 में एक अज्ञात हिंदू औरत द्वारा लिखी आत्मकथा सीमंतनी उपदेश, जिसका संपादन महान दलित आजीवक चिंतक डॉक्टर धर्मवीर ने किया है, क्या है? तो इसमें थोड़ा सा पहली आत्मकथा कौन है, मंशा है। फिर है दर्द जो सहा मैंने आशा आपा रात की, दोहरा अभिशाप आत्मकथा है कौशल्या वैसंत्री की। 1995 में अपने अपने पिंजरे भाग एक मोहन नैमिशराय की। फिर है उन्नीस सौ सत्तानवे में झूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि की। 2000 में अपने अपने पिंजरे भाग दो मोहन नैमिशरायन नैमिशराय की। फिर 2002 में तिरस्कृत डॉक्टर सूरजपाल चौहान की। 2006 में संतप्त डॉक्टर सूरजपाल चौहान की। फिर 2007 में नागफनी रूप नारायण सोनकर की। फिर 2009 में मेरा बचपन मेरे कंधों पर शिवराज सिंह बेचैन की। तो अब बात करते हैं महिला आत्मकथा की। महिला आत्मकथा 1927 अबलाओं का इंसाफ स्फुंतरी देवी, संवाद किया था नया ने। आधुनिक हिंदी की प्रथम स्त्री आत्मकथा है।
अगर यह आत्मकथा पहली है तो 1882 में एक अज्ञात हिंदू औरत द्वारा लिखी आत्मकथा सीमंतनी उपदेश, जिसका संपादन महान दलित आजीवक चिंतक डॉक्टर धर्मवीर ने किया है, क्या है? तो यही है दोस्तों, अबलाओं का इंसाफ या फिर सीमंतनी उपदेश। दर्द जो सहा मैंने, आशा आपा राध का, दोहरी अभिशाप आत्मकथा कौशल्य वैसंतरी का। 1956 मेरी जीवन यात्रा जानकी देवी बजाज का हिंदी में किसी महिला द्वारा लिखित पहली आत्मकथा है मेरी जीवन यात्रा। फिर है 1976 रसीदी टिकट अमृता प्रीतम की। फिर है 1990 में दस्तक जिंदगी की प्रतिभा अग्रवाल की। फिर है 1996 में मोड़ जिंदगी का प्रतिभा अग्रवाल की। जो कहा नहीं गया कुसुम अंसल की। फिर है उन्नीस सौ सत्तानवे में लगता नहीं है दिल मेरा कृष्णा अग्निहोत्री की। फिर है 1999 में बूंद बावरी पद्मा सचदेवा की। फिर है 1999 में सुनहु तात यह अमर कहानी शिवानी की। फिर इसी सन में है सोने दे शिवानी की। फिर 2000 में कुछ कही कुछ अनकही शीला झुनझुनवाला की। फिर 2002 में कस्तूरी कुंडल बसै मैत्रेयी पुष्पा की। फिर है 2005 में हादसे रमणिका गुप्त की। फिर है 2005 में ही शब्दकाया सुनीता जैन की। फिर 2007 में एक कहानी यह भी मन्नू भंडारी की, अन्या से अनन्या प्रभा खेतान की। फिर है 2008 में राजपथ से लोकपथ पर मृदुला गर्ग और राजमाता वसुंधरा राजे सिंधिया। फिर है 2008 में गुड़िया भीतर गुड़िया मैत्रेयी पुष्पा की। 2008 में ही पिंजरे की मैना चंद्र किरण सोन रेक्सा की। फिर 2010 में और और औरत कृष्णा अग्निहोत्री की। फिर 2012 में शिकंजे का दर्द सुशीला टाक भोरे की। फिर दो फिर इसी में 2012 में ही लता ऐसा कहाँ से लाऊं पद्मा सचदेवा की। फिर 2012 में ही एक थी रामरति शिवानी की। 2012 में ही कागजी है पैरहन इस्मत चुगताई की। फिर है कुछ आप बीती कुछ जग बीती भारतेंदु हरिश्चंद्र की। फिर है निज वृत्तांत अंबिका दत्त व्यास की।
फिर है कल्याण पथ का पथिक स्वामी श्रद्धानंद की। फिर है आज के अतीत भीष्म साहनी की। आलोचक का आकाश मधुरेश की। फिर है बैकुंठपुर में बचपन कांति कुमार जैन की। तो दोस्तों यह थी कुछ आत्मकथाएं जिसमें दलित आत्मकथाएं और महिला आत्मकथाएं सम्मिलित की गई हैं। तो अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने सुझाव कमेंट करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।